आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty Bank Nifty के बारे में। कल Nifty Bank Nifty और फिन Nifty की एक्सपायरी है, तो देखते हैं किस तरीके से परफॉर्मेंस आती है कल के दिन। डिस्क्लेमर नहीं पड़ा तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट काम यही होता है कि भाई वीडियो स्टार्ट होते ही सबसे पहले डिस्क्लेमर ज़रूर पढ़ लिया करिए, और उसके बाद वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, पसंद आए कि भाई जो चीज़ मैं शेयर कर रहा हूँ आपके नॉलेज में कुछ वृद्धि कर रहा है तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं, और हमारे ग्रुप में ज्वाइन होना है तो डिस्प्ले पे दिए गए क्यू आर कोड को स्कैन करके आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं Nifty की कि भाई साहब Nifty Bank Nifty और कल है फिन Nifty की एक्सपायरी, तो क्या लगता है क्या होगा क्या नहीं होगा। ऑप्शन बायर्स के लिए थोड़ा से अच्छे दिन आने वाले हैं, इस तरीके के पूरे पूरे संकेत आ रहे हैं। इंडिया विक्स आज भी अगर आप देखोगे मॉर्निंग में खुला है ऊपर, विक्स ऊपर, मार्केट नीचे, पूरे दिन विक्स नीचे जा रहा है, मार्केट धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, सिंपल। और कल हमने डिस्कस क्या किया था, इस चैनल का ब्रेकआउट होगा तो चैनल के ब्रेकआउट के बाद एक साइड, आइदर साइड, या तो रेजिस्टेंस साइड या तो सपोर्ट साइड मार्केट जाने की कोशिश करेगा। मार्केट गैप अप खुला, ब्रेकआउट को रीटेस्ट किया एंड then ऊपर जाके अपने रेजिस्टेंस पॉइंट पे कहीं ना कहीं मार्केट ने आज जो अपनी क्लोजिंग दी है वो देनी शुरू कर दी है। ऑप्शन बायर जितने भी है यहाँ पर हाई अलर्ट पे आ जाइए। कल है फिन Nifty की एक्सपायरी, थोड़ी सी आज मैं एक स्ट्रैटेजी डिस्क्लोज करने वाला हूँ, जो भी ट्रेडर्स है ध्यान से सुनिएगा और उसके बाद अपने एडवाइजर से कंसल्ट करके कीजिएगा, प्रॉफिट एंड लॉस की गारंटी मेरी नहीं होगी। इंडसइंड बैंक का एक लाइव ट्रेड आज मैंने शेयर किया था मॉर्निंग में, जब इंडसइंड बैंक का रिजल्ट नहीं आया था उससे पहले एक ट्रेड शेयर किया था कि आप लॉन्ग स्ट्रगल बनाइए, इंडसइंड बैंक के अंदर अच्छा प्रॉफिट होगा। जिस किसी ने भी, इनफैक्ट जिस किसी ने भी लॉन्ग स्ट्रगल उसके अंदर बनाया है, लॉन्ग स्ट्रगल प्रॉफिटेबल रहा है, अच्छा खासा प्रॉफिट उस लॉन्ग स्ट्रगल के अंदर हुआ। इंट्राडे के अंदर ही क्लोजिंग तक इंडसइंड बैंक अपने हाई से तीन परसेंट नीचे था, और यही मैंने कहा था अगर तीन परसेंट का आइदर साइड अगर मूव मिलता है तो आपका जो स्ट्रैडल है प्रॉफिटेबल हो जाएगा और आपको अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा कल तक। लेकिन कल तक तो छोड़िए, वो आज ही हो गया, आज ही मिल गया। तो जिसने भी लॉन्ग स्ट्रैडल बनाया तीन परसेंट का प्रॉफिट गेन कर चुके हैं। अब बात करते हैं कल फिन Nifty की एक्सपायरी और थर्सडे को Nifty की एक्सपायरी है। दो ट्रेड्स ही करने हैं आपको, जो भी ऑप्शन बायर्स है दो ही ट्रेड करने हैं, एक फिन Nifty में होगा और एक Nifty में होगा। फिन Nifty या Bank Nifty जो आप प्रेफर करो। फिन Nifty वाला ट्रेड कल एग्जीक्यूट होगा। कल any chance if market open flat या gap up, by any chance if market open flats या गैप अप, तो आपको सिंपल एक लॉन्ग स्ट्रैडल बना लेना है फिन Nifty के अंदर। जी हाँ, एक परसेंट आज मूव आ चुका है, एक डेढ़ परसेंट मूव आ चुका है। उसके बाद भी आपको एक लॉन्ग स्ट्रैडल फिन Nifty के अंदर कल बना लेना है। कंडीशन एक ही है कि मार्केट फ्लैट या गैप अप खोले तो।
मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है at any chance, at any cost, at any risk, अगर मार्केट आपको एक गैप डाउन देता है फिन Nifty के अंदर, गैप डाउन कितना, 40 point and above, 40 points and above या 50 पॉइंट्स एंड अबाव का अगर आपको एक गैप डाउन मिलता है फिन Nifty के अंदर, इमीडिएटली ओपनिंग पे ही एक एक भले आप उतना ही क्वांटिटी खरीदिए कि जितना ज़ीरो हो जाए तो आपको कोई रिस्क बड़ा नहीं हो। अगर आप 10 लॉट में काम करते हो तो 2 पे कीजिए, 100 पे करते हो तो 20 पे कीजिए, 5 पे करते हो तो 1 पे कीजिए। उतना ही खरीदिए कि जितना खरीदने की आपकी क्षमता हो, ज़ीरो होने तक का वेट हो। अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है at any cost, directly go and buy put, directly go and buy put, ना कॉल, ना लॉन्ग स्ट्रडल, ना शॉर्ट स्ट्रडल, कुछ नहीं, simple at the money put, जो कि आपको इजीली 80 से 100 रुपये में मिल जाएगा, उससे ज़्यादा होगा भी नहीं, 80 रुपये ही होगा, उससे भी ज़्यादा नहीं होगा। एट द मनी पुट आपको 80 रुपये में मिल जाएगा, 80-70 रुपये में आपको एक एट द मनी पुट मिल जाएगा। कंडीशन है कि मार्केट 50 पॉइंट से ज़्यादा का गैप डाउन होना चाहिए, तब आप वो स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हो। फ्लैट खुले या पॉजिटिव खुले, लॉन्ग स्ट्रडल बनाइए। 20-30 point gap down gap up खुले, लॉन्ग स्ट्रडल बनाइए फिन Nifty के अंदर। Nifty की स्ट्रैटेजी भी कल ही एग्जीक्यूट करनी है, थर्सडे तक के लिए वेट नहीं करना है, कल ही एग्जीक्यूट करनी है Nifty की भी। अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है, अगेन Nifty में आप पुट बाइंग करेंगे। एसएल आज का डे हाई होगा, Nifty के अंदर एसएल डिफाइंड है, फिर Nifty में एसएल डिफाइंड नहीं है क्योंकि कल एक्सपायरी है। तो Nifty के अंदर एसएल जो होगा आज का डे हाई होगा, डायरेक्टली गैप डाउन खोले पुट बाइंग करना है। फ्लैट या पॉजिटिव खोले Nifty के अंदर, अगेन एक छोटा सा रिस्क लेना है, या तो इस वीक मंथ की एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी का आप लॉन्ग स्ट्रडल क्रिएट कीजिए, या सेकेंड मई का हो सके जि, जिनको थोड़ा क्वांटिटी ज़्यादा लेना है और जिनको रिस्क कम रखनी है, क्वांटिटी कम रिस्क कम रखनी है, तो वो सेकेंड मई को या फोर्थ मई की एक्सपायरी है Nifty की, जो भी नेक्स्ट एक्सपायरी होगी मंथली के बाद की जो इमीडिएट नेक्स्ट एक्सपायरी होगी उस वीक का लॉन्ग स्ट्रडल बनाइए। या तो हो सके और जिसको थोड़ा रिस्क ज़्यादा लेना है क्वांटिटी कम रख के, वो इस मंथ का भी बना सकता है। कल नहीं तो परसों, नहीं तो थर्सडे, कल नहीं तो थर्सडे, मोस्ट प्रोबेबली वेनसडे मुझे नहीं लग रहा है, लेकिन वेनसडे भी आ सकता है। इसके लिए मैं कल ही Nifty की स्ट्रैटेजी को भी डिप्लॉय करने की कोशिश करूँगा। आपको एक अच्छा खासा मूव मिल सकता है, अच्छा खासा मूव है नहीं, इंट्राडे में आपको एक परसेंट का मूव कहीं ना कहीं मिलने के चांसेस है। और जिनको थोड़ा सा रिस्क कम रखना है, ऐसा भी हो सकता है कि भाई ये पूरा महीना Nifty Bank Nifty कंसोलिडेट किए हैं, ज़्यादा कुछ रिटर्न दिए नहीं है, तो कहीं ना कहीं पूरा मंथली एक्सपायरी ये ऑप्शन सेलर्स के लिए हो जाए और मार्केट अगेन यहाँ पर एक रेंज में कहीं ना कहीं पूरा रेंज निकाल दे हुए मंथ का और क्लोज कर दे हुए। ऐसा होता है तो फिर इग्नोर करेंगे हम, जो हमारा एक दो लॉट में काम कर रहे हैं उसमें एसएल मान के हम कंटिन्यू करेंगे। जिनको थोड़ा सा रिस्क कम रखना है एंड थोड़ा सा उनकी प्रोबेबिलिटी, विनिंग ऑफ प्रोबेबिलिटी ज़्यादा करनी है, तो नेक्स्ट वीक की जो एक्सपायरी होगी, ये थर्सडे छोड़ के नेक्स्ट थर्सडे की जो एक्सपायरी होगी उसका एक लॉन्ग स्ट्रगल बनाइए। इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक एक अच्छा मूव, 2 से 2.5% का मूव मैं आइदर साइड इन लेवल से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। इन लेवल यानी सत्रह आठ सौ के आसपास Nifty ने आज क्लोज दिया, सत्रह सात सौ पचास आठ सौ के आसपास क्लोज दिया।
यहाँ से दो से ढाई परसेंट का मूव मैं आइदर साइड यानी नेक्स्ट वीक की जो एक्सपायरी होगी वो मेरे हिसाब से अट्ठारह हज़ार के ऊपर या सत्रह पाँच सौ के नीचे होनी चाहिए, इस रेंज में अगेन होनी नहीं चाहिए। तो जो सत्रह आठ सौ से पाँच सौ की रेंज है ना, जिसमें Nifty ने पूरा एक हफ्ता दो हफ्ता निकाल दिया, अब या तो इस मंथ की एक्सपायरी इसके अंदर ही हो जावे तो नेक्स्ट मंथ की नेक्स्ट वीक की पक्का पक्का एक्सपायरी इसके ऊपर या इसके नीचे होगी, या अगर इसी वीक के अंदर Nifty को कुछ करना तो इसी वीक में वो कर सकता है, या तो अठारह हज़ार के ऊपर की एक्सपायरी देवे या सत्रह पाँच सौ के नीचे की एक्सपायरी देवे। ये स्ट्रैटेजी प्योरली विक्स बेस्ड है, विक्स को देख के स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है। इतने दिन तक मैंने शेयर नहीं की थी, मैं वेट कर रहा था विक्स अपने लोएस्ट पॉइंट के आसपास आवे, एंड आज अगेन विक्स ने लोएस्ट पॉइंट के आसपास अपनी क्लोजिंग दी है। सेम स्ट्रैटेजी डिप्लॉय करना है, फिर से एक बार क्लियर कर दूं, फिन Nifty के अंदर 50 पॉइंट से ज़्यादा का गैप डाउन मिलेगा तो ही पुट बाय करेंगे, वरना हम लॉन्ग स्ट्रैडल पे ही फोकस करेंगे। लॉन्ग स्ट्रैडल गैप अप खुले और गैप अप अगर 50 पॉइंट 100 पॉइंट का खुलता है तो फिर इग्नोर ही कर देना, फिर ज़्यादा मूव लेने का फ़ायदा नहीं है, फिर आप directly put option price action को देख के आप कर सकते हो। Nifty के अंदर कल ही डिप्लॉय करनी है, दो ही कंडीशन, जिनको रिस्क कम लेनी है वो नेक्स्ट वीक पे चले जावे ताकि आपके पास एक्स्ट्रा टाइम हो जावे। अगर इस वीक वो मूव नहीं आता है तो नेक्स्ट वीक आ जाएगा तो आपका प्रीमियम डीके कम होगा। और जिनको थोड़ा सा रिस्क लेना है वो इसी वीक की थर्सडे की यानी दो दिन बाद की एक्सपायरी का पुट ऑप्शन कॉल ऑप्शन दोनों लॉन्ग स्ट्रैडल बना लिए हुए, उतना ही बनाइए कि जितना ज़ीरो हो तो चलेगा, ताकि नेक्स्ट वीक भी आप फिर से वो लॉन्ग स्ट्रैडल बना सको। तो वही सोच के बनाइएगा कि इस वीक अगर नहीं होता तो नेक्स्ट वीक हम वो लॉन्ग स्ट्रैडल को कंटिन्यू करेंगे, तो दोबारा बनाने के पास हमारे पास पैसे बचे, वही हिसाब से आप बनाइएगा। ये हो गया Nifty की बात। कल के लिए बात करें, Nifty अगेन अपना जो रेजिस्टेंस पॉइंट है उस पॉइंट पे आकर कहीं ना कहीं क्लोज करा है, सत्रह हज़ार सात सौ साठ, सत्रह हज़ार आठ सौ। अगेन एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होने वाला है, इतना इजीली ब्रेक होने वाला नहीं है, लेकिन हाँ एक आज अच्छा मूव आया है Nifty के अंदर सत्रह सात सौ के ऊपर जिस तरीके से Nifty ने क्लोज किया है। तो ओवरऑल देखा जाए, ऑप्शन डेटा वाइज देखा जाए तो डेटा वाइज स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा Nifty अगेन अपने रेजिस्टेंस जोन के आसपास आ रहा है, तो थोड़ा सा आपको कॉशियस हो जाना है। बाइंग साइड पे मैं अभी भी उतना वो नहीं हूँ बुलिश कि भाई यहाँ से Nifty अठारह हज़ार की तरफ जा रहा है, अभी भी वो कॉन्फिडेंस नहीं है Nifty के अंदर। नीचे का पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है कि अगर नीचे आएगा तो इन लेवल्स तक तो पक्का पक्का आएगा। सत्रह पाँच सौ ये जो लो लगाए हैं ये लो टूटने के प्रोबेबिलिटी इज़ मच मोर. अगर कोई मेरे से पूछे आज की तारीख में सिक्सटी परसेंट प्रोबेबिलिटी मैं यही दूंगा कि Nifty नीचे आएगा, इस लो को टैप करेगा एंड कंटिन्यू करेगा। फोर्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि डेटा को देखते हुए, मार्केट स्ट्रक्चर को देखते हुए, प्राइस एक्शन को देखते हुए Nifty कहीं ना कहीं ऊपर जावे, अट्ठारह हज़ार के आसपास कहीं ना कहीं एक्सपायरी करने की कोशिश करे, लेकिन वो अभी तक नहीं दिख रहा है। सत्रह आठ सौ इतना ईजिली ब्रेक होने वाला नहीं है, एज पर डेटा इतना ईजी ब्रेक होना नहीं चाहिए, लेकिन देखते हैं अगर ब्रेक हो गया तो एक शॉर्ट कवरिंग दो सौ पॉइंट के आने Nifty के अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, मंथली एक्सपायरी है, शॉर्ट्स काफ़ी ज़्यादा है तो ट्रैप हो सकते हैं, लेकिन प्रोबेबिलिटी इज़ मच हायर कि एक एक डाउन मूव पेंडिंग है Nifty के अंदर। बात करते हैं Bank Nifty की, तो let's talk about Nifty bank.
ये रहा, ओके। Nifty बैंक की अगर हम बात करें तो Nifty बैंक ने आज अच्छा खासा मूव दिया, जैसा कल हमने डिस्कस किया था फोर्टी टू एट हंड्रेड एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होगा, इतना इजीली ब्रेक होगा नहीं। मार्केट खुला गैप अप, थोड़ा कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेट करने के बाद रेंज का ब्रेकआउट दिया है Nifty बैंक ने। अगेन Nifty बैंक जो पे क्लोज हुआ है इमीडिएट यही रेजिस्टेंस है, सत्रह forty two seven hundred to forty two eight hundred, यही Nifty बैंक के लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अगर रिवर्सल लेना है Nifty बैंक को, यहाँ से रिवर्सल लेगा और इन लोस को भी ब्रेक करेगा, फोर्टी टू थाउजेंड को भी ब्रेक करेगा, उसके नीचे जो लो लगा था फोर्टी वन नाइन फिफ्टी का, उसको ब्रेक करके कहीं ना कहीं नीचे की बाजू Bank Nifty ट्रिगर करेगा, अगर करना है तो। नहीं करना है तो बेस्ट केस यही होता है कि कल कुछ नहीं करे Bank Nifty, कल Bank Nifty यहाँ पर कंसोलिडेट करे फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर फोर्टी टू एट हंड्रेड के बीच में, कल तीन सौ पॉइंट की रेंज में Bank Nifty कंसोलिडेट करे। वेनसडे और थर्सडे को एक अपनी अप मूव कंटिन्यू करे, अगर अप मूव कंटिन्यू करना है तो कल ही दिख जाएगा Bank Nifty का पूरा पूरा क्राइटेरिया, कल ही क्लियर हो जाएगा। अगर Bank Nifty को ये अप मूव कंटिन्यू करना है तो कल की क्लोजिंग फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के नीचे नहीं होनी चाहिए। अगर फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के नीचे कल की क्लोजिंग हो रही है तो कहीं ना कहीं Bank Nifty फिर अप मूव के लिए नहीं रेडी हो रहा है, ये ट्रैप के सिनेरियो के क्रिएट कर रहा है। तो ये है Nifty Bank Nifty दोनों का ही मेरा व्यू जो आपके साथ ओपनली शेयर कर दिया गया है। ट्रेड भी मैंने शेयर किए हैं, लेकिन वो एक ही कंडीशन में, मैं कोई रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, आप आपके एडवाइज़र से कंसल्ट करके ही लीजिएगा और उसी कंडीशन में लीजिएगा, उतनी ही क्वांटिटी लीजिएगा कि जो ज़ीरो भी होवे तो आपको आगे जाके प्रॉब्लम ना होवे। Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय बाय।